दोस्तों, बेसन से कई स्वादिष्ट डिश बनाई जाती है, जैसे कि पकौड़े, सब्जी, मिठाई आदि। बेसन से जितनी स्वादिष्ट डिश बनती है, उतने ही लाभदायक बेसन के फायदे हैं। बेसन अधिकतर हिंदुस्तानी घर में पाया जाता है। इसका इस्तेमाल मानसून के समय सबसे ज़्यादा किया जाता है, क्योंकि बारिश के मौसम में बेसन के पकौड़े खाने का मज़ा ही कुछ और होता है। साउथ एशिया देश जैसे कि भारत, पाकिस्तान, नेपाल और बांग्लादेश में बेसन का ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। गेहूं के आटे के मुकाबले बेसन में कैलोरी की मात्रा कम होती है। 100 ग्राम बेसन में 22 ग्राम प्रोटीन पाया जाता है, जो इसके खुद के वजन से पांचवां हिस्सा ज़्यादा है, जिससे यह कहा जा सकता है कि बेसन प्रोटीन लेने का एक अच्छा माध्यम है। हाई प्रोटीन और लो कैलोरी के अलावा बेसन खाने के फायदे कई सारे हैं, जिससे जुड़ी जानकारी आप इस वीडियो से प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके इसके सभी Benefits को जान लेते हैं। नंबर वन, ग्लूटेन एक तरह का प्रोटीन है जो गेहूं, मैदा आदि में पाया जाता है। जिन लोगों को ग्लूटेन एलर्जी है वो रोटी, ब्रेड से परहेज करते हैं। इसके लिए लोग रोटी और ब्रेड के अलावा ऑप्शन ढूंढते हैं। बेसन खाने के फायदे कई हैं, जैसे कि बेसन ग्लूटेन फ्री होता है। बेसन से रोटी, पैनकेक और बेसन के चीले बनाए जा सकते हैं। नंबर टू, बेसन में सॉल्यूबल फाइबर होता है, जिससे पाचन शक्ति पोषण को लेने के दर को कम कर देती है। ब्लड शुगर हाई तब होता है जब पैंक्रियास के द्वारा शुगर के टुकड़े करने के लिए इंसुलिन काफ़ी नहीं होता है। जब शुगर मॉलिक्यूल का दर कम हो जाता है, तब पैंक्रियास इंसुलिन बनाने का समय मिल जाता है, जिससे शुगर मॉलिक्यूल के टुकड़े कर सके, जिससे ब्लड शुगर सामान्य रहता है। नंबर थ्री, बेसन में सॉल्यूबल फाइबर और लो कैलोरी होने के कारण यह ब्लड कोलेस्ट्रॉल सामान्य बनाए रखने में मदद करता है। बेसन में हाई फाइबर मौजूद होता है, जो कोलेस्ट्रॉल लेवल कम बनाए रखने में मदद करता है। इसके अलावा बेसन में ज़ीरो कोलेस्ट्रॉल होता है, जिससे यह कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल करने के लिए अच्छा ऑप्शन बन सकता है। नंबर फोर, आयरन का सेवन करने के लिए बेसन एक अच्छा माध्यम है। आयरन शरीर के सभी हिस्सों में ऑक्सीजन पहुंचाने का काम करता है। यह एक ज़रूरी मिनरल है जो हीमोग्लोबिन बनाने में मदद करता है। हीमोग्लोबिन एक तरह का प्रोटीन है जो खून में ऑक्सीजन पहुंचाने का काम करता है। बेसन का सही मात्रा में सेवन करने से शरीर में ऑक्सीजन की कमी नहीं होती है और एनीमिया या हाइपोक्सीमिया जैसी बीमारी से बचे रहते हैं। नंबर फाइव, बेसन डाइट में शामिल करने से नींद अच्छी आती है। इसमें ट्रिप्टोफैन, सेरोटोनिन और अमीनो एसिड होता है, जो हमारे शरीर में अच्छे भावना लाने में मदद करते हैं, जिससे हमें नींद भी अच्छी आती है। नंबर सिक्स, अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं तो डाइट में बेसन शामिल कर सकते हैं।
फाइबर होने के कारण इससे लंबे समय के लिए पेट भरा रहता है, जिससे बार बार खाना नहीं खाते हैं। साथ ही इसमें कैलोरी की मात्रा कम है, जो वजन कम करने से लिए ज़रूरी है। नंबर सेवन, बेसन का इस्तेमाल करने से शरीर के साथ साथ सुदृढ़ता को भी बढ़ाने में मदद करता है। बेसन को दूध और हल्दी के साथ मिलाकर त्वचा पर लगाने से डेड स्किन हट जाती है और नई स्किन आ जाती है। चेहरे पर बेसन लगाने के फायदे पुराने ज़माने से लिए जा रहे हैं। बेसन को त्वचा पर लगाकर स्क्रब करने से टैन भी चली जाती है और त्वचा फिर से निखर जाती है। नंबर एट, एंटी इन्फ्लामेटरी होने के कारण से ही बेसन को त्वचा के लिए लाभदायक माना जाता है। बेसन से मुहासों का प्राकृतिक इलाज होता है। बेसन लगाने से हमारी त्वचा पर एक परत आ जाती है, जो बीमारी को हमारी त्वचा पर आने नहीं देती है। नंबर नाइन, अगर आपकी त्वचा सूखी है तो बेसन लगाने से त्वचा में नमी वापस आ जाएगी। इसके साथ ही बढ़ती उम्र के लक्षण जल्दी से दिखाई नहीं देते हैं। त्वचा पर बेसन लगाने से यह आसपास की नमी को हमारी त्वचा में ले आता है, जिसके बाद स्किन ड्राई नहीं रहती है। और लास्ट है नंबर टेन, बेसन शरीर और त्वचा के लिए तो अच्छा है ही, इसके अलावा यह बालों के लिए भी लाभदायक है। आप बेसन में अंडा और नारियल तेल या फिर बादाम का तेल मिलकर बालों में लाग सकते हैं। इससे बालों की जड़ मजबूत होती है और बालों का सूखापन भी चला जाता है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो से आपको अच्छी जानकारी मिली होगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अन्य लोगों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.